हेलो दोस्तों, मैं अभिमन्यु सिंह स्वागत करता हूं आपका अपने इस नए वीडियो में। आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाला है, तो वीडियो पर बने रहें और अगर चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को करें सब्सक्राइब, वीडियोस को करें लाइक और करें अपने दोस्तों के साथ शेयर जो आपके photographer दोस्त हैं और जिनको premiere pro चलाना बहुत पसंद है, जिनको वीडियो एडिटिंग करना बहुत पसंद है। ये वीडियो खास उनके लिए है और खास तौर पर हमारे बिगनर्स फोटोग्राफर्स, बिगनर्स एडिटर्स के लिए ये वीडियो है, जो कि अपने रील्स को, अपने टीजर को, वेडिंग टीजर को बहुत ही खासम खास बनाना चाहते हैं। तो अपने वीडियो को खासम खास बनाने के लिए हमारे इस वीडियो पर जरूर ध्यान दें, क्योंकि मैं आपके लिए लाया हूं कुछ आज खास, कुछ ऐसा ट्रिक जो कि आप फटाफट अपने टीजर को कर सकते हैं एडिट। तो ध्यान दीजिए इस वीडियो में और बने रहिए पूरे वीडियो पर। तो चलिए आज का वीडियो ज्यादा आपका वक्त ना लेते हुए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज के वीडियो में खास क्या है और क्या है आप वीडियो एडिटर के लिए जो मैं आज लेकर आया हूं। तो चलिए आपका वक्त ज्यादा बर्बाद जाया ना करते हुए मैं पहुंचता हूं अपने वीडियोज पर। अब आप देखेंगे स्क्रीन की रिकॉर्डिंग, तो फटाफट स्टार्ट करते हैं। चलिए, तो आज मैं जिस टॉपिक पे बात करने वाला हूं, premiere pro के जिस ऑप्शंस के बारे में बात करने वाला हूं, जिस एआई सिस्टम के बारे में बात करने वाला हूं, उसका नाम है सीन कट डिटेक्शन। बहुत सारे हमारे एडिटर हैं जो चाहते हैं कि हमें ये टीजर बहुत पसंद आ रहा है और उसे मैं उसी बीट पर, उसी सॉन्ग पर एडिट करना चाहता हूं, जो कि फटाफट अगर कोई एडिट हो जाए या तुरंत, क्योंकि आजकल क्लाइंट बहुत ही जल्दी में रहते हैं, उन्हें फट से फट वीडियोस चाहिए होता है। तो मैं आज इसके बारे में ही आपको सॉल्यूशन देने वाला हूं। तो फटाफट आ जाते हैं अब हमारे कंप्यूटर स्क्रीन पे। कंप्यूटर स्क्रीन पे आने के बाद हम बताएंगे आपको कि हमें क्या-क्या करना है। तो कंप्यूटर स्क्रीन पे आने के बाद हमने कर लिया अपना premiere pro सबसे पहले स्टार्ट। तो premiere pro हमारा स्टार्ट है। तो अभी हम चल जाते हैं, प्रोजेक्ट का कुछ नाम रख लेते हैं, प्रोजेक्ट खोल लेते हैं। प्रोजेक्ट खोलने के बाद क्रिएट कर लिया हमने। चलिए, हमारे पास कुछ इस तरह का यूजर इंटरफेस आ जाता है, जैसा कि आप सभी एडिटर को पता होगा। तो चलिए हम कुछ प्रोजेक्ट डाल लेते हैं। हमने प्रोजेक्ट डाल लिया। अब प्रोजेक्ट डालने के बाद अब आप देख रहे होंगे कि यहाँ हमारा ये एक टीजर है जो मुझे बहुत पसंद आया, जो हमारे कंपनी का ही एडिट किया हुआ है। तो फटाफट मैं अब इसे बताता हूँ कि यहाँ सीन कट डिटेक्शन कैसे लगाने हैं और इस बीट पर फटाफट कट, एक साथ कट कैसे लगाने हैं, आपको कैसे पता चलेगा, क्योंकि आपको तो पता नहीं चलेगा, आप मैनुअली करोगे बहुत ज्यादा टाइम लगता है। तो अब मैं सिंपली इसके ऊपर, इस क्लिप के ऊपर राइट क्लिक करूंगा। राइट क्लिक करने के बाद इस तरह का कुछ आपके पास ऑप्शंस आ जाएगा बहुत सारा। तो हमारे पास स्पीड ड्यूरेशन का आपने ऑप्शन देखा होगा, उसके ठीक नीचे scene edit detection का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो आप scene edit detection के ऊपर आए और जैसे ही क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन मिलेंगे। तीनों ऑप्शन का अलग-अलग काम है। फिलहाल पहला ऑप्शन जो है वो apply a cut at each detect detected cut point है, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपके साथ वो करेगा, हमारे इस टीजर में इस सॉन्ग पे जितने भी बीट्स पे कट्स लगे होंगे, जहां फुटेज चेंज हुए होंगे, वो बीट टू बीट खुद ब खुद कट लगा देगा, ठीक है। पहला ये है। दूसरा ऑप्शन ये है create bin of sub clips from each detected cut point, ठीक है। अगर आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं तो जो भी आपका यहाँ कट लगने वाला है और जो भी क्लिप्स कट के बाद आने वाले हैं उसका एक बिन बन जाएगा, वहां पर सारे आपके जो क्लिप्स होंगे वो वहां पर सेपरेट हो जाएंगे, आपको यहाँ पर दिखने लगेंगे, जो आपका प्रोजेक्ट जो बार है उस पर दिखने लगेंगे, ठीक है। और तीसरा हमारे पास जो ऑप्शन है create sorry create clip marker at each detected cut point. इससे होगा ये कि जितने भी कट्स हमारे पास लगेंगे उस पर हमारा सारा मार्कर आ जाएगा और मार्कर के थ्रू आप बहुत सारे काम कर सकते हैं, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, ठीक है। मार्कर लग जाने के बाद बहुत सारी चीजें आप मार्कर को मार्कर टू मार्कर सेलेक्ट करके काम कर सकते हो, जैसा भी है, तो ठीक है, वो बाद की बात है। तो फिलहाल मैं आपको तीनों करके दिखा देता हूं। फिलहाल मैं अगर आपको अप्लाई या cut each detected cut point करूंगा और एनालाइज करता हूं जैसे ही, तो ये क्लिप्स को एनालाइज करेगा और बीट्स को एनालाइज करेगा। जहां जहां बीट होंगे, जहां जहां कट्स होंगे, जहां मैंने उस टाइम प्रोजेक्ट फाइल पे लगाए थे, वो ऑलमोस्ट कट करके आपको दे देगा। थोड़ा बहुत आपको मैनेज करना होता है, ठीक है। तो चलिए फटाफट इसको देख लेते हैं, ये ऑलमोस्ट होने वाला है, ठीक है, ये डन। तो अब आप देखेंगे कि यहाँ जितने भी हमारे पास बीट्स हैं, जितने भी आप, मैं आपको थोड़ा प्ले करके दिखाता हूं, देखिए चेंज चेंज चेंज। तो आपने देखा कि जैसे भी बीट्स कट टू कट थे वैसे ही कट टू कट पूरे कट्स हमारे क्लिप्स पे लग गए हैं, ठीक है। अब चलिए मैं इसे कंट्रोल जेड कर लेता हूं, फिर मैं दूसरे ऑप्शंस के बारे में आपको बताता हूं। सिंपली राइट क्लिक करेंगे, scene edit detection के ऊपर काम करेंगे और जैसे ही create bin sub clips from each detected cut point. अभी आप देख रहे होंगे जो हमारा प्रोजेक्ट फाइल है, जिधर खुला हुआ प्रोजेक्ट फाइल है, जो प्रोजेक्ट बार है, प्रोजेक्ट मेन्यू है हमारा, वहां पर आप देख पा रहे होंगे एक हमारा क्लिप है और एक हमारा जो उससे सीक्वेंस क्रिएट है वो है। अब मैं जैसे ही सेकंड पॉइंट पे मार्क करके एनालाइज करूंगा, वो सिंपली क्या करेगा, एक बिन क्रिएट करेगा और उसमें जितने भी कट वाले क्लिप्स हैं, जिस जिस क्लिप पे कट्स लगे हैं वो सारे उस बिन में आ जाएंगे। तो आपके पास जो होगा क्लिप्स का सारा एक एक क्लिप्स भी आपके पास होगा। अगर आप उसे री एडिट करना चाहते हैं या उस क्लिप्स को कहीं और डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं। तो आप देखो कि यहां पर सारे क्लिप्स आपके पास आ गए और एक बिन क्रिएट हो गया, जहां भी कट्स लगे हैं वो सारे क्लिप्स आपके पास आ चुके हैं, ठीक है।
अब मैं इसे बैक कर लूंगा। तो आप देखिए यहाँ एक एंगेजमेंट टीजर का ये बिन बन गया, एक फोल्डर बन गया, वहां उसमें सारे। अब मैं इसे कंट्रोल जेड कर लूंगा फिर से, ठीक है, अंडू कर लूंगा। अब फिर मैं आपको तीसरे ऑप्शंस के बारे में बताता हूं। मैंने राइट क्लिक किया सिंपली, जैसा मैंने पहले दो एक्शंस पे किया। फिर मैं scene edit detection पे जाऊंगा। अब हमारे पास तीनों दो सॉरी दो पे मार्क लगे हुए हैं। अब मैं तीसरे पे मार्क लगाऊंगा और फिर आपको एनालाइज करके दिखाता हूं। तो सिंपली एनालाइज होने में ज्यादा टाइम नहीं लगा। अब आप मैं इसे जूम करूंगा। मैं मार्कर की बात कर रहा था, जो हमारा तीसरा ऑप्शन था वो मार्कर के लिए था। अब मैं टाइमलाइन पर जैसे ही देखता हूं तो यहां देखेंगे आप हल्का सा ऑरेंज सॉरी पिंकिश टाइप में एक मार्कर लगा हुआ है। मार्कर आपके बहुत काम आता है, ठीक है। आप मार्कर का जो उपयोग है बहुत तरीके से कर सकते हैं, वो मैं दूसरे वीडियो में बताऊंगा। तो आप देख पा रहे होंगे scene edit scene edit detect sorry detection का जो आप यूज कर सकते हैं वो इस तरीके से कर सकते हैं और बहुत फास्ट तरीके से अपने आप टीजर को, वेडिंग टीजर को एडिट कर सकते हैं और अपने क्लाइंट्स को फटाफट डिलीवर कर सकते हैं और फटाफट पैसे ले सकते हैं। तो आज का वीडियो हम यहां समाप्त करते हैं, एंड करते हैं। और अगर आपको वीडियोस अच्छा लगा तो प्लीज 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 चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, चैनल वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर करें अपने उन दोस्तों के साथ। मैं बार बार बता रहा हूं जो कि वीडियो एडिटर हैं, photographer हैं, जिनको क्लाइंट्स को डिलीवरी देने में बहुत टाइम लगता है, बहुत मुश्किलों का सामना करना होता है और उनके पास बहुत अच्छा बजट नहीं होता है जिससे कि वो बहुत महंगे महंगे एडिटर हायर कर सकें। तो चलिए वीडियो को यहाँ करते हैं एंड। अपना सपोर्ट बनाए रखें, अपना प्यार बनाए रखें, जिससे कि हमें आगे बढ़ने में मदद मिलती है और इस वजह से हम आपके लिए नए नए वीडियो और इसी तरह के वीडियो लाया करते हैं और लाया ही करेंगे। और अगर आपको कुछ भी परेशानी है, कुछ भी पूछना हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं उसके ऊपर कोशिश करूंगा कि वीडियोस पर्सनली बनाऊं। तो चलिए आज का वीडियो यहाँ समाप्त करते हैं। Thank you, धन्यवाद।